हेलो दोस्तो आज से हम वन येर में जितने भी इंपॉर्टेंट डेट है उनको हम वन बाई वन मन्थवाइस डिसकस करेंगे ठीक है चले दोस्तो जनवरी महा में कौन-कौन से डेट इंपॉर्टेंट है उससे देखते हैं जनवरी महां के नौ तारिक को प्रवाशी भारती दिवस के रूप में मनाया जाता है इस दिन 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांदी साउथ अफ्रिका से सदेश वापस लोटे थे महात्मा गांदी को भारत का सबसे बड़ा प्रवाशी माना जाता है इस साल यह 21 से 23 जनवरी के युवादिवस स्वामी वेकानंजी के जन्मदीम के रूप में मनाया जाता है भारत सरकार दौरा 1984 में राश्टी युवादिवस के रूप में घोसित किया गया था 1985 से यह काईकरम हर साल मनाया जाता है इस साल का जो थीम था इसका ट्रांस्फॉर्मिंग एजुकेशन ठीक है इस बार राश्टी युवादिवस बारा नगर रामकिष्ट मिशन की पश्चिम बंगाल में मनाया गया था 15 जनवरी थल सेना दिवस के रूप में हर साल मनाया जाता है यह फिल्ड मार्सर कोडंदेरा एहम करिपा के सम्मान में मनाया जाता है 15 जनवरी 1949 को सुतमत भारत के पहले सेना प्रमुखिय बने थे देखे 24 जन्वरी को राष्टी बालिका दिवस की रूप में मनाया जाता है लड़कियों को हर एक प्रकार से समर्थन और औसर देने के लिए यह हर साल मनाया जाता है इस दिन समाज में लड़कियों द्वारा सामना की जाने वाले सभी विशमताओं भेदभाव शोशन के बारे में लोगों को जागरूप करने के लिए यह मनाया जाता है इस बार का जो थीम था वो था एक तेज तर्रार लड़कियों के लिए ससकती करण रखा गया था ठीक है देखे 25 जन्वरी जो है आपका राष्टी मद्दाता दिवस के रूप में मनाया जाता है यह भारत में युवाओं को मद्दान के लिए प्रोसाहित करने के लिए यह दिवस के रूप में मनाया जाता है इस बार का जो थीम तक कोई भी मद्दाता पीछे नहीं समिधान लागू हुआ था 26 नवंबर 1909 को भारती समिधान द्वारा इसे अपनाया गया था यह भारत के तीर राष्टी अवकासों में से एक है कि पहला है आपका गर्तंद दिवस दूसरा है आपका पंदर अगस्त और तीसरा है आपका गांधी जैन्ती ठीक है देखे 30 जनवरी को विश्व कुष्ट रोग दिवस के रूप में मनाया जाता है यह लोगों के बीच कुष्ट रोग और हेंसन रोग के जागरुपता बढ़ाने के उद्देसे से यह हर साल मनाया जाता है इस साल का जो थीम था इसका वह था आपका भेद भाव कलंक और बीमारी से जुड़ी पुर्वा ग्रह को समाप्त करना रखा गया था देखे 30 जनवरी को ही हर साल यह सहित दिवस के रूप में मनाया जाता है एक तो महात्मा गांदी जी के याद में दूसरा 23 मार्च को भारत के तीन असाधावन सतंता सेनानियों के बलिदान को याद करने के लिए सहित दिवस के रूप में यह दिवस मनाया जाता है दोस्तो नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट मन्त के साथ मिलते हैं दोस्तो वीडियो पसंद आया तो लाइक सुस्काइब और सेर करना ना बुलें थैंक्यो